आज हम बनाने वाले हैं sujikepapad. आलू, चावल, मैदा के पापड़ तो सब बनाते हैं, लेकिन sujikepapad बनाने का तरीका सबसे अलग है। ये पापड़ न फटेंगे न टूटेंगे, बहुत ही बढ़िया बनते हैं और कम समय में जल्दी से बनकर तैयार हो जाते हैं। इसको आप एक बार बनाकर लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं, जल्दी ख़राब भी नहीं होंगे। नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। पापड़ बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा कप सूजी लिया है। सबसे पहले हम सूजी को पीसकर और महीन करेंगे। सूजी आप कोई भी लें, उसे पीसकर महीन कर लें। इसी में हम एक चम्मच मैदा डालेंगे। पीसी हुई सूजी को हम बाउल में निकालेंगे। अब इसी में डालेंगे दो सूखी लाल मिर्च, इसको हमने एकदम बारीक काट कर लिया है। एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब इसमें हम एक कप पानी डालकर इसका बैटर बनाएंगे। इस पापड़ के लिए हम बहुत गाढ़ा बैटर नहीं बनाएंगे और ना ही बहुत पतला करेंगे। हमने आधा कप सूजी में एक कप पानी डाला है। जितना हमने सूजी लिया था उसका डबल पानी डालकर हम इसका बैटर बना रहे हैं। सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे जिससे इसमें सूजी की गुठली न रहे। सारे चीज़ों को मिलाकर इस तरह का हमने सूजी का बैटर बना लिया है। अब ये पापड़ के लिए बैटर तैयार हैं। पापड़ के लिए इसी तरह का बैटर हमें चाहिए। पापड़ हम भाप में पकाएंगे तो कढ़ाई में डालेंगे एक लीटर पानी। इसके बाद इसमें एक स्टैंड रखेंगे और यहाँ पर हमने इस तरह का एक प्लेट लिया है। स्टैंड के ऊपर इसको भी रखेंगे। अब कढ़ाई के ऊपर ढक्कन लगाकर पानी को हम उबलने देते हैं। तब तक हम पापड़ के लिए प्लेट तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने इस तरह का तीन से चार ढक्कन लिया है। इसी में हम पापड़ को बनाएंगे। अगर आपके पास इस तरह का ढक्कन नहीं है तो आप घर में रखें इस तरह के प्लेट में पापड़ बना सकते हैं। इसमें भी पापड़ अच्छे बनेंगे। पहले हम सभी ढक्कन में थोड़े से तेल लगाएंगे। तेल लगाने से पापड़ आसानी से प्लेट को छोड़ देंगे। हम ढक्कन और प्लेट दोनों में पापड़ बनाएंगे तो हल्का हल्का तेल हम सभी बर्तन में लगा देते हैं। पूरे बर्तन में तेल हमने लगा दिया है। अब इसमें थोड़े थोड़े बैटर डालकर सेट करेंगे। पहले बैटर को हम अच्छे से मिला लेते हैं क्योंकि इसमें सूजी बैठ गई है। अब थोड़े थोड़े बैटर हम ढक्कन में डालकर सेट करेंगे। बहुत ज़्यादा बैटर नहीं, हम थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे जिससे पापड़ पतले बने। पतले रहेंगे तो पापड़ बढ़िया बनेंगे और जल्दी सूखेंगे। तो ढक्कन में हम बैटर उतना ही डालेंगे जिससे पूरे ढक्कन में फैल जाए।
इसी तरह से हम प्लेट में थोड़े बैटर डालकर सेट कर देते हैं। ढक्कन और प्लेट में हमने बैटर डालकर सेट कर दिया है। अब हम पापड़ को पकाएंगे तो चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर पानी उबल रहा है तो पहले हम ढक्कन वाला पापड़ पकाएंगे। चारों ढक्कन को हम उठाकर प्लेट पर रखेंगे। इस तरह के पापड़ पकाने में बहुत कम समय लगता है। इसे हम ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट तक पकाएंगे। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और पापड़ को मीडियम आंच पर एक मिनट तक ढककर पकाएंगे। इसमें जब बैटर का पूरी तरह से कलर बदल जाए तो समझ लीजिए पापड़ पक चुका है। एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं पापड़ कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है, यानी कि ये पक चुका है। तो सभी ढक्कन को हम निकाल कर रख देते हैं ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद पापड़ इसमें से आसानी से निकल जाएंगे। तो इसको हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक हम प्लेट वाला पापड़ पकाएंगे। इसे भी पकने में उतना ही समय लगेगा जितना कि ढक्कन वाले पापड़ में लगे हैं। ये भी पापड़ पक चुका है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। इसी तरह बारी बारी से हम सारे पापड़ को पका लेते हैं। इस तरह के sujikepapad banana बहुत ही आसान है। अगर घर में रखे कोई भी छोटे बड़े प्लेट हो उसमें भी आप पापड़ बना सकते हैं। बस जो भी बर्तन लें उसका पेदी प्लेन होना चाहिए। प्लेन रहेगा तो पापड़ साफ बनेगा। यहाँ पर ढक्कन वाला पापड़ ठंडा हो गया है तो इसे हम निकाल लेते हैं। पहले ढक्कन के किनारे हम कट लगाएंगे और फिर इस तरह से पापड़ को निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितने आसानी से ढक्कन से बाहर निकल रहा है। इसी तरह से हम पूरे पापड़ को ढक्कन से निकाल लेते हैं। इस पापड़ की सबसे खास बात यह है ये टूटेंगे नहीं, जैसे हैं सूखने के बाद ऐसे बने रहेंगे और पापड़ जल्दी ख़राब भी नहीं होंगे, ये लंबे समय तक चलेंगे। अब प्लेट वाला पापड़ हम निकाल कर दिखाते हैं। आप देख सकते हैं प्लेट वाला पापड़ कितने आसानी से निकल रहा है। ये भी पापड़ बहुत बढ़िया बना है। तो आप इस तरह से जैसे चाहें छोटे बड़े पापड़ बना सकते हैं। ध्यान रखें पापड़ के लिए बैटर बहुत गाढ़ा न बनाएं और बहुत पतला भी न करें, बैटर मीडियम में बनाएं। थोड़े से सूजी में ढेर सारे पापड़ बन जाते हैं। अभी ये दिखने में छोटे लग रहे हैं, सूखने के बाद और छोटे हो जाएंगे, लेकिन जब इसको हम फ्राई करेंगे तो पापड़ बड़े-बड़े हो जाएंगे। यहाँ पर हमने एक एक करके सारे पापड़ को बना लिए हैं। अब इसको हम दो दिन तक धूप में सुखाएंगे। दो दिन में ये पापड़ अच्छे से सूख जाएंगे। अगर धूप काफ़ी तेज़ है तो एक दिन में पापड़ सूख जाएंगे और हल्के धूप में सूखने में दो दिन लग जाएंगे। अगर आप सुबह के टाइम पापड़ धूप में फैलाए हैं तो उसे शाम को दूसरी तरफ पलट दें, इससे पापड़ जल्दी सूखेंगे।
दो दिन के बाद आप देख सकते हैं पापड़ एकदम सूख कर कड़क हो गए हैं। इसको आप इसी तरह स्टोर करके रख दें, इस साल भर ख़राब नहीं होंगे। पापड़ अच्छी तरह सूख कर कड़क हो गए हैं। अब इसको हम तेल में तलकर आपको दिखाते हैं। पापड़ फ्राई करने के लिए यहाँ पर तेल हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब एक एक पापड़ हम तेल में डालकर फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं पापड़ तेल में जाते ही कितने बड़े बड़े हो गए हैं। गैस को हमने मीडियम में किया है। पापड़ हम मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे, क्योंकि मीडियम आंच पर पापड़ तलने से जलेंगे नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। ये भी पापड़ आप देख सकते हैं तेल में फैलकर कितना बड़ा हो गया है। इसी तरह थोड़े पापड़ हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर हमने थोड़े पापड़ फ्राई कर लिए हैं। आप देख सकते हैं पापड़ फ्राई करने से पहले कितना छोटा था और फ्राई करने के बाद कितना बड़ा लग रहा है। अगर आप छोटे-छोटे पापड़ बनाना चाहते हैं तो ढक्कन में बनाएं और बड़े साइज के बनाना चाहते हैं तो बड़े प्लेट में बनाएं। बहुत ही बढ़िया sujikepapad बनेंगे। तो आप इस तरह से sujikepapad घर पर ज़रूर बनाएं। या sujikepapad आप बनाकर चाय के साथ या फिर बिना चाय के भी खा सकते हैं। यह पापड़ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है।